Congress ही नहीं, चौदह पॉलिटिकल पार्टियों को Supreme Court से निराशा हाथ लगी है, या यूं कह लें झटका। केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग का जो मामला था वो Supreme Court पहुंचा था और यही आरोप लगाती याचिका नहीं सुनी गई। Supreme Court ने बुधवार को Congress के नेतृत्व में चौदह विपक्षी दलों द्वारा दायर याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया। इस याचिका के जरिए विपक्षी दलों ने केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी CBI और प्रवर्तन निदेशालय यानी ED जैसी जांच एजेंसियों के मनमाने इस्तेमाल का आरोप लगाया था। Supreme Court द्वारा सुनवाई से इनकार किए जाने के बाद विपक्षी दलों ने इस याचिका को वापस लिया। दरअसल शीर्ष अदालत ने कहा कि नेताओं के लिए अलग अलग दिशा निर्देश नहीं बनाए जा सकते। प्रधान न्यायाधीश CJI DY Chandrachud ने कहा कि व्यक्तिगत मामले लेकर हमारे पास आइए। सीजेआई ने कहा कि राजनेताओं को किसी तरह की इम्यूनिटी नहीं मिली हुई है, उनके लिए अलग प्रक्रिया कैसे हो सकती है। अदालत ने याचिकाकर्ताओं से कहा कि आपने जो आंकड़े रखे हैं वो केवल राजनेताओं से जुड़े हैं, आपका उद्देश्य सिलेक्टिव टारगेटिंग है। विपक्षी दलों की ओर से वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी पेश हुए। उन्होंने कहा कि चौदह राजनीतिक दल देश के बयासी प्रतिशत इलेक्टोरेट का प्रतिनिधित्व करते हैं, इन पर असर पड़ेगा तो लोग भी प्रभावित होंगे। सिंघवी ने कहा कि बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां लोकतंत्र के लिए खतरा हैं। सीजेआई ने कहा कि जब आप कहते हैं कि विपक्ष की जगह सिकुड़ गई है तो उसका निदान उसी जगह राजनीति में है, अदालत में नहीं। सीजेआई ने कहा कि आप जो गाइडलाइंस चाहते हैं, मैं बताता हूं कि याचिका सुनने में क्या समस्या है। आप कहते हैं कि सात साल से कम सजा वाले अपराधों में गिरफ्तारी नहीं होनी चाहिए जब तक ट्रिपल टेस्ट से संतुष्ट ना हो। मैं आपको एक आसान उदाहरण देता हूं। ये याचिका वैसे तो नेताओं पर फोकस है, उन्हें कोई इम्यूनिटी नहीं मिली है। वैसे मामले लीजिए जहां शरीर पर हमला नहीं होता, करोड़ों के वित्तीय घोटाले होते हैं। क्या हम कह सकते हैं कि चूंकि इसमें शरीर को नुकसान नहीं हुआ गिरफ्तार मत कीजिए? विपक्षी दलों की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने तर्क दिया था कि दो हज़ार तेरह से चौदह से दो हज़ार इक्कीस बाईस तक CBI और ED के मामलों में छह सौ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ED द्वारा एक सौ इक्कीस नेताओं की जांच की गई, जिनमें से पिचानवे प्रतिशत विपक्षी दलों से। दरअसल विपक्षी पार्टियां पिछले काफी समय से केंद्रीय जांच एजेंसियों की निष्पक्षता पर सवाल उठाते हुए विरोध जता रही हैं। Congress, तृणमूल Congress, आम आदमी पार्टी, राष्ट्रवादी Congress पार्टी, शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, राष्ट्रीय जनता दल, भारत राष्ट्र समिति, झारखंड मुक्ति मोर्चा, जनता दल यूनाइटेड, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, समाजवादी पार्टी और जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस याचिका दायर करने वाले दलों में शामिल हैं। विपक्षी दलों ने आरोप लगाया था कि साल दो हज़ार चौदह में केंद्र में मोदी सरकार के आने के बाद से बड़े पैमाने पर जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है। इनका यह भी कहना है कि जांच एजेंसियों के गलत इस्तेमाल से लोकतंत्र खतरे में आ गया। विपक्ष के कुछ नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी कुछ समय पहले चिट्ठी लिखकर CBI और ED का गलत इस्तेमाल करने का आरोप लगाया। इस चिट्ठी में यह भी लिखा था कि जो नेता भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो जाते हैं उनके खिलाफ जांच या तो धीमी हो जाती है या खत्म हो जाती है।
विपक्षी दलों ने सीधे तौर पर आरोप लगाया कि जांच एजेंसियां बीजेपी विरोधी पार्टियों के खिलाफ ही कार्रवाई कर रही हैं। वहीं इन आरोपों को बीजेपी ने खारिज करते हुए कहा कि जांच एजेंसियां बिना किसी दबाव के स्वतंत्र रूप से काम कर रही हैं।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।